अध्याय नौ, क्रिया, अध्ययन बिंदु, क्रिया क्रिया के भेद, अध्याय विवरण। हम सभी कुछ ना कुछ कार्य करते हैं। कुछ कार्य स्वयं भी होते हैं। कार्य के करने या होने का ज्ञान कराने वाले शब्द क्रिया कहलाते हैं। संसार में दो प्रकार के कार्य होते हैं, स्वयं होने वाले कार्य तथा किए जाने वाले कार्य। जैसे फूल खिल रहे हैं, नदी बह रही है, हिरन पानी पी रहा है, बंदर आम खा रहा है, हाथी बैठा है। इस चित्र में कुछ कार्य स्वयं हो रहे हैं और कुछ किए जा रहे हैं। जिस शब्द से किसी कार्य के होने या करने का बोध हो, उसे क्रिया कहते हैं। विशेष वाक्य में क्रिया का महत्वपूर्ण स्थान होता है। बिना क्रिया के वाक्य पूरा नहीं होता है। जैसे क्रिया रहित वाक्य, क्रिया सहित वाक्य, विनोद गाना विनोद गाना गाता है, चिड़िया चिड़िया उड़ती है। लिंग तथा वचन बदलने पर क्रिया का रूप बदल जाता है, जैसे पुल्लिंग, स्त्रीलिंग। शेर दहाड़ रहा है, शेरनी दहाड़ रही है, एक वचन बहुवचन। बच्चा हंसता है, बच्चे हंसते हैं। क्रिया के भेद, क्रिया के दो भेद होते हैं। पहला सकर्मक क्रिया, दूसरा अकर्मक क्रिया। सकर्मक क्रिया, जिस क्रिया के साथ कर्म होता है वह सकर्मक क्रिया कहलाती है। जैसे माली पौधा लगा रहा है, गरिमा रस्सी कूद रही है। कर्ता, कर्म, क्रिया, माली पौधा लगा रहा है, गरिमा रस्सी कूद रही है। अकर्मक क्रिया, जिस क्रिया के साथ कर्म नहीं होता है वह अकर्मक क्रिया कहलाती है। जैसे कुत्ता भौंक रहा है, दादाजी टहल रहे हैं। कर्ता, कर्म, क्रिया, कुत्ता भौंक रहा है, दादाजी टहल रहे हैं। आओ दोहराएं। जिस शब्द से किसी कार्य के होने या करने का बोध हो उसे क्रिया कहते हैं। क्रिया के दो भेद होते हैं, सकर्मक तथा अकर्मक क्रिया। सकर्मक क्रिया में क्रिया के साथ कर्म होता है, अकर्मक क्रिया में क्रिया के साथ कर्म नहीं होता है।